Hello friends, welcome to Root powered by Crazy GK Trick. तो फ्रेंड्स, आज से हम monthly current affairs की सीरीज को यहां पर शुरू करने वाले हैं। हर मंथ के टॉप 50 करंट अफेयर्स को हम इंक्लूड करेंगे और टॉप 50 ऐसे करंट अफेयर्स पढ़ेंगे जो किसी भी स्टेट की एग्जाम में या सेंट्रल की किसी भी एग्जाम में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। हम शुरुआत करने वाले हैं अक्टूबर मंथ के करंट अफेयर्स से और टॉप 50 क्वेश्चन को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं 50 इंपॉर्टेंट ऐसे एमसीक्यूज जो कि अक्टूबर मंथ से हमें आने वाली एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत का स्थान कौन सा है? तो देखिए, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स, तो ये जो इंडेक्स है इस आधार पर तैयार किया जाता है कि किस देश में स्टार्टअप लगाने के लिए कितनी अनुकूल परिस्थितियां हैं, इसके आधार पर इस इंडेक्स में रैंक दी जाती है। अब 2022 में ये जो इंडेक्स है इसमें भारत को 40वीं रैंक दी गई है फ्रेंड्स ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। कौन सी रैंक दी गई है? 40वीं रैंक। अब मैं आपको ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स से रिलेटेड कुछ और डिटेल बता देता हूं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी जाएगी, तो आप नोट कर लीजिएगा यहां पर जितने भी आपको फैक्ट मिलते हैं। तो देखिए, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को वैश्विक नवाचार सूचकांक के नाम से जाना जाता है। 2022 में यह जो सूचकांक जारी किया गया है इसमें 132 देशों को सम्मिलित किया गया था। यह भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है और नोट कर लीजिएगा। 132 देशों को सम्मिलित किया गया और भारत को इस इंडेक्स में 40वां स्थान दिया गया था। अब क्वेश्चन आता है कि सर ये रिपोर्ट जारी कौन करता है? तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा हर साल ये रिपोर्ट जारी की जाती है। अब आपको ये तो पता चल गया कि 132 देशों को सम्मिलित किया गया, सूची बनाई गई और भारत को 40वां स्थान दिया गया। तो अब क्वेश्चन आता है कि सर पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो स्टार्टअप के लिए सबसे अनुकूल जो दशाएं हैं वो हैं यूरोप के देश स्विट्जरलैंड में। इसीलिए इस सूची में शीर्ष देश कौन सा है? यूरोप का देश स्विट्जरलैंड। भारत को इस सूची में 40वां स्थान दिया गया है, तो आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जो हम 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही क्वेश्चन था फ्रेंड्स। मतलब सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर उनमें कंपेयर करें तो सबसे इंपॉर्टेंट इसका नाम आता है। और एक ग्लोबल हंगर इंडेक्स भी हमको आगे मिलेगा, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो इंडेक्स से जितने भी आपको क्वेश्चन आए आप उन्हें स्पेशली याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूं फ्रेंड्स। Crazy gk trick के एप्लीकेशन पर आप सभी के लिए पॉलिटी की लाइव बैचेस स्टार्ट हो गई है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं, डेप्थ में जाकर पॉलिटी को टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं तो आप पॉलिटी की इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं काफी मिनिमम कॉस्ट में। आप क्या करिए, Crazy gk trick एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। इसके अलावा भी काफी सारे अदर्स कोर्सेज भी है फ्रेंड्स जो आपको Crazy gk trick की एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे इजीली। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। I hope update अच्छा लगा होगा। सेकेंड क्वेश्चन पर आते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है हमारा। हाल ही में उल्फ क्रिस्टसन, थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है देख लीजिएगा, उल्फ क्रिस्टसन किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए उल्फ क्रिस्टन, क्रिस्टसन की अगर बात करें फ्रेंड्स तो ये स्वीडन देश के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं हाल ही में। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अब देखिए स्वीडन देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं और ये कंजर्वेटिव मॉडरेट पार्टी से संबंधित है। हालांकि आपसे पार्टी कभी नहीं पूछी जाएगी क्योंकि अभी तक एग्जाम्स में पार्टी से क्वेश्चन नहीं आए हैं, इतने देशों की पार्टी याद रखना थोड़ा मुश्किल है। फिर भी आप नाम याद रखिए और देश याद रखिएगा उल्फ क्रिस्टसन का। देश कौन सा है? स्वीडन है। स्वीडन की अगर हम बात करें तो एक यूरोपीय देश है जिसकी कैपिटल है स्टॉकहोम और प्रधानमंत्री आपको पता चल ही गए, उल्फ क्रिस्टसन इस देश के प्रधानमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, तीसरा क्वेश्चन लेते हैं। प्रतिवर्ष विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व पोलियो दिवस की अगर हम बात करें तो आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि पोलियो जो डिसीज है उसके प्रति जागरूकता फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। पहली चीज तो आपको यह पता चल गई। अब अगर हम पोलियो की बात करें तो ये एक वायरस है फ्रेंड्स, वायरस है जो कि मनुष्य में तंत्रिका तंत्र को मतलब नर्व सिस्टम को प्रभावित करता है। पूछा जाता है यहां से क्वेश्चन, वायरस है याद रखिएगा, वायरस से होने वाला रोग। पोलियो के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस के रूप में मनाया जाता है। 24 अक्टूबर को ही यूएनओ डे भी मनाया जाता है, इसको भी याद रखिएगा। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन डे और विश्व पोलियो दिवस दोनों ही 24 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। इजी, आइए जान लेते हैं। देखिए पोलियो टीकाकरण के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की जो स्थापना है फ्रेंड्स वो रोटरी इंटरनेशनल द्वारा जोनास सॉल्क, जिसने पोलियो का टीका खोजा था, जिसकी टीम ने पोलियो का टीका खोजा था, उसके जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। मतलब जोनास सॉल्क ये एक व्यक्ति हैं फ्रेंड्स जिन्होंने पोलियो डिसीज का उपचार खोजा है, उसका टीका खोजा है, तो इनका जन्म दिवस है 24 अक्टूबर को, इसीलिए विश्व पोलियो दिवस के रूप में इनके जन्मदिन को ही मनाया जाता है।
ठीक है, यह पोलियोमेटेलाइसिस के खिलाफ एक टीका विकसित करने वाली पहली टीम का नेतृत्व करने वाले व्यक्ति थे। मतलब ये नेतृत्व करने वाले थे, इसलिए कहा जाता है कि टीका भी इनके द्वारा ही खोजा गया है। ठीक है, पोलियो पोलियोमेलाइटिस मतलब वही पोलियो बीमारी की बात हो रही है, एक अत्यधिक संक्रामक वायरल रोग है जो मुख्य रूप से छोटे बच्चों को प्रभावित करता है। नॉर्मली बच्चों में होने वाला रोग है, इसीलिए आपने देखा है पोलियो ड्रॉप पिलाया जाता है पांच साल की उम्र तक। पोलियो टीकाकरण अभियान भी काफी फेमस है भारत में। हालांकि अब भारत में पोलियो के कोई मरीज नहीं है, क्योंकि 2014 में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत को पोलियो मुक्त देश घोषित कर दिया गया था। 2014 के बाद भारत में पोलियो का कोई भी मरीज नहीं है, इसको याद रखिए। विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। 2022 में जब मनाया गया है तो इसकी थीम याद रखिएगा, world polio day 2022 and beyond, a healthier future for mothers and childrens. ये थीम है विश्व पोलियो दिवस 2022 की 24 अक्टूबर। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अक्टूबर 2022 को किसे F I H woman rising star of the year 2021-22 चुना गया है? तो याद रखिएगा F I H woman rising star 2022 जो है फ्रेंड्स, ये मुमताज खान को चुना गया है। आंसर हो जाएगा आंसर बी। मुमताज खान की अगर हम बात करें तो युवा भारतीय मुमताज खान को महिला वर्ग में यह पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, भारत की है, भारतीय मूल की है। और क्यों दिया गया है? क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में आयोजित 2022 जूनियर हॉकी विश्व कप में मुमताज खान ने ग्रुप स्टेज में मलेशिया के खिलाफ हैट्रिक सहित टूर्नामेंट में कुल 8 गोल दागे थे। तो इनके बेहतर प्रदर्शन के लिए, हॉकी में बहुत अच्छे प्रदर्शन के लिए एक इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो है इनके द्वारा world rising star of the year 2021-22 का जो खिताब है वो मुमताज खान को दिया गया है। भारत की एक युवा हॉकी खिलाड़ी। पुरुषों की श्रेणी की बात करें तो आपको यह भी याद रख, रखना चाहिए 2021-22 का ये जो खिताब है पुरुषों की श्रेणी में वो फ्रांस के एक हॉकी खिलाड़ी को दिया गया है जिनका नाम है टिमोथी क्लेमेंट। टिमोथी क्लेमेंट, आ, क्लेमेंट इन्हें पुरुषों की श्रेणी में दिया गया है और महिलाओं की श्रेणी में भारत की मुमताज खान को दिया गया है। आपको ये याद रखना चाहिए। क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही सिंपल है और काफी सुर्खियों में भी रहा है और हमारे लिए काफी गर्व की बात भी है, इसलिए हमको ये क्वेश्चन याद भी होना चाहिए। आइए देखते हैं। अक्टूबर 2022 को ब्रिटेन के पहले भारतीय मूल के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ब्रिटेन के पहले भारतीय मूल के प्रधानमंत्री की बात करें तो वेरी इजी, ऋषि सुनक।
आंसर हो जाएगा आंसर बी, ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं अक्टूबर 2022 में। इसके पहले फॉर्मर पीएम थे लिज ट्रस, इनके जस्ट पहले लिज ट्रस ने 45 दिन तक प्रधानमंत्री का पद संभाला है ब्रिटेन में, लेकिन इकोनॉमिकल जो क्राइसिस है, इकोनॉमिकल जो प्रॉब्लम्स है, उनको जब ये सॉर्ट आउट नहीं कर पाई तो इन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। उसके बाद ब्रिटेन के पूर्व वित्त मंत्री ऋषि सुनक, जो कि 42 साल के हैं, इन्हें ब्रिटेन का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। इनका जो परिवार है या जो पीढ़ियां है 210 साल में आ, काफी सालों से ब्रिटेन में रह रही है और ऐसा पहली बार हुआ है 210 साल में कि कोई भारतीय सबसे कम उम्र का व्यक्ति ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पर। बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सितरंग का नाम किस देश ने दिया है? तो सितरंग की बात करें तो सितरंग का जो नाम है ये आया था तूफान बंगाल की खाड़ी में, और बंगाल की खाड़ी की अगर हम बात करते तो आपको पता है ये है प्रायद्वीपीय भारत और ये है बंगाल का, या यूं कहा जाए बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल का एरिया। ये जो खाड़ी का एरिया है फ्रेंड्स, ये कहलाता है बंगाल की खाड़ी। बंगाल की खाड़ी में हाल ही में अक्टूबर 2022 में सितरंग नाम का एक तूफान आया है, चक्रवाती तूफान है, जिसका नाम थाईलैंड देश ने दिया है। इंपॉर्टेंट है। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में सितरंग चक्रवाती तूफान आया। इस सितरंग चक्रवाती तूफान का नाम थाईलैंड ने दिया है। इस तूफान का असर भारत में अगर देखें तो पश्चिम बंगाल से लेकर ओडिशा के तटों तक इस तूफान का असर हमें देखने को मिलता है। वैसे इस साल ये दूसरा तूफान है आने वाला, क्योंकि इससे पहले मई में एक और तूफान आया था भारत में जिसका नाम था आसनी तूफान। कब आया था? मई में। मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में आसनी तूफान आया था। और अब अगर अक्टूबर 2022 की बात करें तो अब आया है कौन? सितरंग तूफान। किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है? थाईलैंड के नाम पर, या यूं कहा जाए कि थाईलैंड देश ने इसका नाम दिया है। ठीक है, हाँ यही कहना सही होगा कि थाईलैंड देश ने इसका नाम दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। FIBA महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो FIBA महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का जो खिताब है फ्रेंड्स, वो जीता है अमेरिका ने। किसने जीता है? अमेरिका ने। इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको याद रखना चाहिए। आंसर हो जाएगा आंसर डी। इस क्वेश्चन में वैसे ज्यादा डिटेल आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, फिर भी कभी क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको याद रखना चाहिए कि अमेरिका ने चीन को फाइनल में हराकर यह खिताब जीता है और अमेरिका ने लगातार चौथी बार इस खिताब को अपने नाम किया है। और अभी तक जब से ये विश्व कप चैंपियनशिप शुरू हुई है बास्केटबॉल की, तब से अमेरिका ने 11 बार ये खिताब अपने नाम किया। क्या नाम है? फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022। इस साल किसने अपने नाम किया है? अमेरिका ने। लगातार चार बार से इसका आयोजन किया जा रहा है। चार बार से जो लास्ट चार बार इसका आयोजन किया गया है वो अमेरिका ने जीता है प्रतियोगिता को। क्लियर? अगर हम एफ आई बी ए की बात करें तो इसकी स्थापना 18 जून 1932 को की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वो यूरोप के देश स्विट्जरलैंड में। वर्तमान में अध्यक्ष हमाने नियांग इसके वर्तमान में अध्यक्ष है, इसे भी याद रखिएगा। क्लियर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। आगे देखिए, केंद्र सरकार ने किसे राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का नया निदेशक नियुक्त किया है? तो देखिए, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की अगर हम बात करें, जो कि देश में आपदा के मैनेजमेंट के लिए, जो आपदा आती है उससे निपटने के लिए कार्य करने वाली संस्था है, इसके वर्तमान में नए निदेशक नियुक्त किए गए हैं फ्रेंड्स मृणालिनी श्रीवास्तव को। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हाल ही में मृणालिनी श्रीवास्तव को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। इनका जो कार्यकाल है 29 फरवरी 2024 तक रहने वाला है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण भारत में आपदा से निपटने के लिए काम करने वाला एक निकाय है। इसका जो गठन है, इस संस्था का जो गठन है, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत किया गया था, लेकिन किया कब गया ये इंपॉर्टेंट है, तो 27 सितंबर 2006 को इस संस्था का गठन किया गया था। किस अधिनियम के तहत किया गया अगर पूछा जाए तो आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत किया गया है, लेकिन डेट और वर्ष पूछा जाए तो यह है 27 सितंबर 2006। तो हाल ही में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के नए निदेशक नियुक्त की गई है मृणालिनी श्रीवास्तव। याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन, अक्टूबर 2022 को किसे चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन बनाया गया है? तो बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है फ्रेंड्स, आपको याद रखना चाहिए इनका नाम, काफी आपने इनकी मूवीज देखी होगी, और ये है पंकज त्रिपाठी। नाम सुना होगा आपने, तो क्या सीखे मुन्ना, एक डायलॉग भी सुना होगा आपने इनके। तो पंकज त्रिपाठी को हाल ही में चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन बनाया गया है राष्ट्रीय चुनाव आयोग के द्वारा। जान लेते हैं, अभिनेता पंकज त्रिपाठी फिल्मों में काम करते हैं, अभिनेता हैं। इन्हें भारत निर्वाचन आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है। अब भारतीय संविधान में अगर चुनाव आयोग की बात करते हैं तो भारतीय संविधान के भाग 15 में आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक निर्वाचन से संबंधित प्रावधान है। इसका जो आर्टिकल 324 है वो स्पेशली राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के गठन की बात करता है। आर्टिकल 324 से 29 तक पूरे निर्वाचन से संबंधित सभी प्रावधान है, लेकिन राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग की जो बात की गई है वो आर्टिकल 324 में देखने को मिलती है। ओके, भारत निर्वाचन आयोग का जो गठन किया गया या राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग का जो गठन हुआ है भारत में, वो 25 जनवरी 1950 को हुआ है। मुख्यालय नई दिल्ली में, और इस संस्था में तीन मेंबर होते हैं वर्तमान में। तीन मेंबर में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है फ्रेंड्स, और दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं दूसरे और तीसरे नंबर पर। ऊपर कौन होता है? सीधी सी बात है, मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार है फ्रेंड्स। हाल ही में मई 2022 में बने हैं ये, और ऑलमोस्ट 2025 तक ये अपने पद पर रहने वाले, मतलब 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा फ्रेंड्स, वो इन्हीं के मुख्य चुनाव आयुक्त रहते हुए होने वाला है। तो हम हमारे क्वेश्चन की बात करते हैं। राष्ट्रीय चुनाव आयोग ने नेशनल आइकॉन चुनाव के लिए नेशनल आइकॉन किसे बनाया है? तो पंकज त्रिपाठी को बनाया है, जो कि फिल्म अभिनेता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, 2022 को कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में 11,000 रन बनाने वाला पहला भारतीय बल्लेबाज या खिलाड़ी बन गया है? तो हम सभी की बोल सकते हैं दिलों की धड़कन है विराट कोहली, है ना। अगर आप मैच में इंटरेस्ट है आपको तो आप इनको तो जानते ही होंगे। विराट कोहली जो है फ्रेंड्स, टी ट्वेंटी क्रिकेट में ग्यारह ग्यारह हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए विराट कोहली, है ना। टी ट्वेंटी क्रिकेट में ग्यारह हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। इन्होंने ये जो कारनामा है इंडिया और साउथ अफ्रीका के टी ट्वेंटी मैच के दौरान किया था, और ऐसा करने वाले ये पहले भारतीय बने हैं। दूसरे नंबर पर रोहित शर्मा आते हैं, हालांकि अब इनके 11,000 रन पूरे नहीं हुए, लेकिन दूसरे नंबर पर आते हैं टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन के मामले में, और ये रन कितने हैं? दस हजार पांच सौ सत्तासी। और तीसरे नंबर पर फिर हैं शिखर धवन, जिन्होंने टी ट्वेंटी में 9,235 रन अभी तक बना लिए हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में सर्वाधिक रन बनाने वाले अगर खिलाड़ी की बात करें तो यह है क्रिस गेल, जिन्होंने चौदह हजार पांच सौ बासठ रन टोटल टी ट्वेंटी मैचों में बनाए हैं। तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में 11,000 रन पूरा करने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बन जाते हैं? विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए, भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास टाइगर ट्रफ आयोजित किया गया? तो टाइगर ट्रफ जो कि संयुक्त सैन्य अभ्यास है फ्रेंड्स, ये भारत और अमेरिका के बीच में आयोजित किया गया है। तो आंसर मिल जाएगा आपको अमेरिका। युद्ध अभ्यास का नाम याद रखिएगा, युद्ध अभ्यास का नाम क्या है? टाइगर ट्रफ। इसका आयोजन भारत में हुआ था फ्रेंड्स, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में इस युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया है। उद्देश्य क्या है? तो दोनों देशों के सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करना, जो सैन्य क्षमता है उसका आदान प्रदान करना, सैन्य जो नॉलेज है उसका आदान प्रदान करना, और ताकि देश की सुरक्षा में उसका उपयोग किया जा सके, इस युद्धाभ्यास का मुख्य उद्देश्य। युद्धाभ्यास का नाम क्या है? टाइगर ट्रफ। और किन दो देशों के मध्य आयोजित किया जाता है? भारत और अमेरिका। आंसर हो जाएगा आंसर सी। इसके बाद देखिए, हाल ही में किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? उपचुनाव आयुक्त की यहां पर बात की गई है। तो अगर हम उपचुनाव आयुक्त की बात करें तो हाल ही में अजय भादु को उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है भारत का। अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात करें तो वो राजीव कुमार है। दोनों क्वेश्चन में अंतर है, कंफ्यूज मत होइएगा। उपचुनाव आयुक्त हाल ही में अक्टूबर 2022 में अजय भादु को बनाया गया है, जो कि गुजरात केडर के 1999 बैच के एक आईएएस अधिकारी हैं। ये 24 जुलाई 2024 तक इस पद पर रहने वाले हैं। किस पद पर? उपचुनाव आयुक्त के पद पर। और लास्ट लाइन वही है जो कि अभी मैंने आपको बताई है, वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है friends? Rajiv Kumar. Next question पर आते हैं। देखिए, किसने हाल ही में मेघालय के राज्यपाल के रूप में अतिरिक्त प्रभार ग्रहण किया है? तो मेघालय के राज्यपाल के रूप में अतिरिक्त प्रभार लिया है बीडी मिश्रा ने। अब क्वेश्चन आता है कि अगर इन्होंने मेघालय का अतिरिक्त प्रभार लिया है तो ये कहीं ना कहीं के तो राज्यपाल पहले से रहे होंगे। बिल्कुल, तो ये पहले से राज्यपाल है अरुणाचल प्रदेश राज्य के, और मेघालय में पहले सत्यपाल मलिक अक्टूबर 2022 तक सत्यपाल मलिक मेघालय के राज्यपाल थे, लेकिन हाल ही में अक्टूबर 2022 में इनका कार्यकाल खत्म हो गया है मेघालय के राज्यपाल के रूप से। तो अरुणाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं बीडी मिश्रा, इन्हें अतिरिक्त प्रभार दे दिया गया है किसका? मेघालय का। तो अब मेघालय का अतिरिक्त प्रभार किसके पास आ जाता है? बीडी मिश्रा के पास में आ जाता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। किसे वर्ष 2022 के लिए बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार की बात की जा रही है तो यह दिया गया है डॉक्टर माधव हाड़ा को। इंपॉर्टेंट है। कौन सा संस्करण है? बत्तीसवां संस्करण है इस पुरस्कार का। और किसके द्वारा दिया जाता है फ्रेंड्स? तो ये बिरला, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा उन्नीस से दिया जा रहा है। कब से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ इक्यानवे से। और पुरस्कार राशि दी जाती है इस पुरस्कार में ढाई लाख रुपए। सीधी सी बात है, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। यह माधव हाडा को उनकी कृति पचरंग चोला पहर सखीरी के लिए दिया गया है, है ना। ये इनकी कृति है जो कि 2015 में प्रकाशित हुई थी। तो 2015 में प्रकाशित हुई कौन सी? पचरंग चोला पहर सखीरे, किसकी कृति है? माधव हाडा की। इसके लिए इन्हें बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है जो कि के के फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है और इसकी पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए। क्लियर? अब अगर बिहारी पुरस्कार की बात आई है तो हमें पहला भी पता होना चाहिए और लास्ट में किसको दिया गया वो भी पता होना चाहिए इनके पहले। तो पहला बिहारी पुरस्कार देखिए जय सिंह नीरज को दिया गया था और उन्हें यह जो पुरस्कार है इनकी बोल सकते हैं कि इनकी जो पुस्तक है या काव्य संकलन है ढाणी का आदमी, इसके लिए दिया गया था। और बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार के पहले जो इकतीसवां बिहारी पुरस्कार था वो मधु कांकरिया को दिया गया था उनकी कृति के लिए जिसका नाम था हम यहां थे। हम यहां थे किसकी कृति है? मधु कांकरिया। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। From dependence to self reliance के लेखक कौन है? अगर हम इस पुस्तक की बात करें, इंपॉर्टेंट पुस्तक है और इसके राइटर डेफिनेटली आपसे पूछे जाएंगे। From dependence to self reliance, इसके लेखक है फ्रेंड्स बीमल जालान। इसीलिए यह पुस्तक सबसे ज्यादा पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, from dependence to self reliance के लेखक अर्थशास्त्री डॉक्टर बीमल जालान है। इस पुस्तक को इन्होंने लिखा है। अलग-अलग अध्याय में इन्होंने इसको डिवाइड किया है, जैसे अर्थशास्त्र पर चार अध्याय इन्होंने लिखे और शासन और राजनीति पर इन्होंने तीन-तीन अध्याय लिखे हैं। इस पुस्तक में इन्होंने बताया है कि राष्ट्र हित को बढ़ावा देने के लिए, भारत के विकास के लिए, है ना, भारत में एकता बनाए रखने के लिए किन-किन मुद्दों पर कार्य करना चाहिए, कैसे कार्य करना चाहिए, ये सभी बातें इन्होंने अपनी इस पुस्तक में बताई है। ठीक है, तो किसकी पुस्तक है? डॉक्टर बीमल जालान की पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिवर्ष राष्ट्र डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल फ्रेंड्स राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस आपको समझ में आ जाएगा नाम से कि किसका संरक्षण किया जाना चाहिए। सीधी सी बात है, डॉल्फिन संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए ये जो दिन है हर साल पांच अक्टूबर को मनाया जाता है। तो आंसर बी हो जाएगा। कब मनाया जाता है? पांच अक्टूबर।
अब डॉल्फिन जो है ना फ्रेंड्स, मीठे पानी की डॉल्फिन भारत में गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदियों में पाई जाती है। इनका संरक्षण बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि ये जो जैव विविधता है उसको बहुत ज्यादा इफेक्ट कर सकता है अगर इनका संरक्षण नहीं किया गया तो। इसीलिए जागरूकता आए, लोगों में जागरूकता फैले, इसीलिए 5 अक्टूबर को हर साल राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्लियर हो जाता है, I hope समझ में आओगा। उद्देश्य अभी मैंने आपको बताया, लोगों को डॉल्फिन संरक्षण के लिए जागरूकता फैलाना एवं गंगा और उसकी सहायक नदियों के पानी की गुणवत्ता और प्रवाह में सुधार पर ध्यान देना ताकि इनका अस्तित्व बचा रहे, यह मुख्य उद्देश्य है राष्ट्रीय डॉल्फिन मिशन का। ओके, गंगा नदी के डॉल्फिन को पर्यावरण और वन मंत्रालय के द्वारा 18 मई 2010 को राष्ट्रीय जलीय पशु घोषित किया गया था। यह भी एक काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना चाहिए आपको। किसने किया है? घोषित किया है पर्यावरण और वन मंत्रालय ने। कब? 18 मई 2010 को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया। ओके, याद रखना इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य में फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए फुटबॉल फॉर ऑल पहल की शुरुआत की गई है? तो फुटबॉल फॉर ऑल ये जो कार्यक्रम है फुटबॉल को बढ़ावा देने से संबंधित है और ये शुरू किया गया है ओडिशा राज्य में। कहां शुरू किया गया है? ओडिशा राज्य में। ओके, किसको बढ़ावा देने के लिए? फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए। अब इसमें क्या होगा, इस कार्यक्रम के तहत क्या होगा फ्रेंड्स कि करीब 2000 स्कूलों में तिरालीस हजार से ज्यादा फुटबॉल बच्चों को बांटे जाएंगे ताकि उनमें इस खेल के प्रति अवेयरनेस आए, ये खेल को ज्यादा से ज्यादा खेले, क्योंकि शारीरिक विकास के लिए देखिए भागा दौड़ी बहुत ज्यादा जरूरी है। और ये एक ऐसा खेल है जिसमें सारे खिलाड़ी पूरे समय तक भाग दौड़ करते हैं। क्रिकेट में क्या होता है, दो खिलाड़ी पिच पर खेल रहे हैं, बाकी सब बैठे हैं पेवेलियन में, है ना। तो वहां पर बैठे हैं या कोई खिलाड़ी चोटिल हो गया, दूसरा आ रहा है, वो बैठा ही है। तो ऐसा खेल जिसमें हर खिलाड़ी, सामने वाले टीम का भी और हमारी टीम का भी, सब एक्टिव रहते हैं, भागा दौड़ी करते रहते हैं पूरे गेम में। कौन सा गेम है ऐसा? फुटबॉल। तो शारीरिक विकास अच्छा हो इसलिए भी फुटबॉल को बढ़ावा दिया जा रहा है भारत में। और ये जो फुटबॉल फॉर ऑल पहल है ये ओडिशा राज्य से भारत में शुरू की जा रही है। इंपॉर्टेंट है, काफी अच्छा इनिशिएटिव भी मान सकते हैं हम इसको, ठीक है। यह भारत में फीफा का पहला ऐसा कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य उसके लिए बच्चों में फुटबॉल को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य। ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर है और इसके वर्तमान में मुख्यमंत्री काफी फेमस व्यक्ति है नवीन पटनायक। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए, हाल ही में किसने ईरानी कप 2022 का खिताब जीता है? तो ईरानी कप 2022 का खिताब जीता है फ्रेंड्स शेष भारत ने। ओके, शेष भारत ने ईरानी कप 2022 का हाल ही में खिताब जीता है और इन्होंने फाइनल में सौराष्ट्र को 8 विकेट से हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। कौन सा कप है? ईरानी कप, जो कि बीसीसीआई द्वारा आयोजित की जाती है भारत में और एक क्रिकेट प्रतियोगिता है, है ना। क्रिकेट प्रतियोगिता जैसा आईपीएल होता है वैसे ईरानी कप एक क्रिकेट प्रतियोगिता है जो कि बीसीसीआई के द्वारा आयोजित की जाती है। सौराष्ट्र को फाइनल में शेष भारत ने हराया 8 विकेट से और यह खिताब अपने नाम किया है। शेष भारत 29 बार ईरानी कप जीत चुकी है और 2022 में यह उनका 29वां खिताब था। इससे पहले 2019 में यह जो कप है विदर्भ ने जीता था। किसको हराया था? उस वक्त फाइनलिस्ट जो रही थी सेकेंड उपविजेता बोल सकते, वो शेष भारत ही थी 2019 में। कोविड के कारण 2021 में हो नहीं पाई प्रतियोगिता और अब कब हुई है? 2022। क्लियर? किसने जीती है? शेष भारत ने। और किसको हराया फाइनल में? तो यह भी याद रखिएगा, सौराष्ट्र को हराकर ईरानी कप 2022 शेष भारत ने अपने नाम किया है। इसके बाद आते हैं अक्टूबर 2022 को किसने सुल्तान जोहर हॉकी कप 2022 का खिताब अपने नाम किया है? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है और काफी पूछा जाता है। कौन सा? सुल्तान जोहर हॉकी कप 2022। तो ये जीता है भारत ने। किसने जीता है? भारत। 2022 में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर सुल्तान जोहर कप अपने नाम किया है। किससे संबंधित प्रतियोगिता, ये भी आपको याद रखना चाहिए, क्योंकि कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि सुल्तान जोहर कप किस खेल से संबंधित, तो इजीली यह हॉकी खेल से संबंधित। 2022 में इसका आयोजन मलेशिया में किया गया था और भारत ने फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को इस खिताबी मुकाबले में हराया था। ठीक है, भारत का यह तीसरा खिताब है। इससे पहले भारत 2013 और 2014 कंटिन्यू 2 साल पहले भी जीत चुका है, 2013 और 2014 में, और अब तीसरी बार जीता है 2022 में। 2020 और 21 में कोरोना के कारण ये खेल भी आयोजित नहीं किया गया था। तो सुल्तान जोहर कप 2022, या यूँ कहा जाए सुल्तान जोहर कप किस खेल से संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। और 2022 में ऑस्ट्रेलिया को फाइनल में हराकर भारत ने ये कप अपने नाम किया है। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किसे एफआईएच पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2021-22 चुना गया है? क्या चुना गया है? पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? एफआईएच मतलब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा। तो यह है फ्रेंड्स हरमनप्रीत सिंह, भारत के हरमनप्रीत सिंह को एफआईएच पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2021-22 चुना गया है। हॉकी में भारत के स्टार डिफेंडर और ड्रैग फ्लिकर हरमनप्रीत सिंह को यह पुरस्कार दिया गया है। याद रखिएगा, एक हॉकी खिलाड़ी है, बहुत ही फेमस खिलाड़ी है, ठीक है। लगातार दूसरी बार यह खिताब इन्हें दिया गया है। अब क्वेश्चन आता है कि ठीक है, पुरुष वर्ग का तो मिल गया, महिला वर्ग का यह खिताब किसको दिया गया? तो पुरुष वर्ग का 2022 में हरमनप्रीत सिंह को और महिला वर्ग में खिलाड़ी फेलिस अल्बर्स को यह खिताब दिया गया है। थोड़े से डिफिकल्ट नाम है, लेने में भी फंबल आ जाए कहीं ना कहीं, तो आप थोड़ा सा याद रखिएगा, इसको शॉर्ट ट्रिक भी बना, बना सकते हैं आप याद करने के लिए। तो ठीक है, पुरुषों का तो आपको याद रहेगा हरमनप्रीत सिंह, और महिलाओं का किसे दिया गया है? फेलिस अल्बर्स को दिया गया है। कहाँ की, कहाँ की हॉकी खिलाड़ी है? तो ये है कहाँ की? नीदरलैंड की, इसको याद रखिएगा। फेलिस अल्बर्स नीदरलैंड की हॉकी खिलाड़ी है, जिसको 2022 में महिला वर्ग में खिताब दिया गया है, और पुरुषों में हरमनप्रीत सिंह को यह खिताब दिया गया है। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो याद करिए, पिछले कुछ क्वेश्चंस में हमको इसके बारे में जिक्र मिला था, है ना, जब हमने पोलियो दिवस पढ़ा था। तो संयुक्त राष्ट्र दिवस मतलब यूएनओ डे की ही बात की जा रही है। यूएनओ डे हर साल 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि 24 अक्टूबर दो हजार, सॉरी, 24 अक्टूबर 1945 को इस संस्था का गठन किया गया था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जस्ट बाद। ओके, तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानी जाती है। विश्व में शांति स्थापित करना, विकास के कार्य करना और मानव अधिकारों का संरक्षण करना इस संस्था का मुख्य उद्देश्य है। आधिकारिक भाषा आगे, आ, सॉरी, आधिकारिक रूप से इसका जो गठन है 24 अक्टूबर 1945 को किया गया था, इसीलिए ही 24 अक्टूबर को हर साल यूएनओ डे के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है कि ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ इसका नाम है, लेकिन इसको नाम संयुक्त राष्ट्र किसने दिया? तो ये अमेरिका के मतलब यूएसए के पूर्व राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने इस संस्था को संयुक्त राष्ट्र नाम दिया गया था। ठीक है, 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में है और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष फ्रेंड्स वो एंटोनियो गुतरेस है, इसे भी याद रखिएगा। एंटोनियो गुतरेस वर्तमान में यूएनओ के अध्यक्ष हैं। क्लियर? तो यूएनओ डे 24 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं।
2023 में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो 2023 में अगले साल बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है फ्रेंड्स ये फिजी में आयोजित किया जाएगा। आंसर डी हो जाएगा। कहां पर आयोजित किया जाएगा? फिजी में। उद्देश्य आपको पता ही है, हिंदी के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए, हिंदी को और ज्यादा विकसित करने के लिए, हिंदी की पहुंच और अलग-अलग क्षेत्रों में पहुंचाने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 15 से 17 फरवरी 2023 को, मतलब फरवरी में अगले साल, दिसंबर तो चल ही रहा है, तो एक महीने बाद, दो महीने बाद 15 से 17 फरवरी 2023 को फिजी के नांडी में इसका आयोजन किया जाएगा। आप तो देश का नाम याद रखोगे तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम में देश का नाम ही पूछा जाएगा। आयोजन कौन कर रहा है? तो इसका आयोजन भारत का विदेश मंत्रालय और फिजी सरकार मिलकर कर रही है, क्योंकि फिजी में भी देखिए अधिकतर लोग हिंदी भाषी है ना, हिंदुओं की पॉपुलेशन वहां पर बहुत ज्यादा है, इसीलिए भी उस देश की जो गवर्नमेंट है वो भी बहुत सहयोग कर रही है इस सम्मेलन को आयोजित करने के लिए। ठीक है, फिजी में हिंदी की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए यह सम्मेलन फिजी में आयोजित किया जा रहा है, जिसके माध्यम से लोगों को हिंदी सीखने में मदद मिलने वाली है। अब ये बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन है, तो अब सीधी सी बात है पहला भी पूछा जाएगा और जो आखिरी ग्यारहवां हुआ है वो भी पूछा जाएगा। तो देखिए सबसे पहला विश्व हिंदी सम्मेलन जो है फ्रेंड्स 1975 में आयोजित किया जाएगा, आ, किया गया था। हर साल आयोजित नहीं किया जाता, आपको यहीं से समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो पहला 1975 में आयोजित किया गया था जनवरी माह में भारत के नागपुर में। और ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है फ्रेंड्स 2018 में आयोजित किया गया था। डेट आप छोड़ दीजिए, डेट और मंथ नहीं पूछा जाएगा, आपसे ईयर पूछा जाएगा, तो आपको ईयर याद रखना चाहिए। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 और लास्ट ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 में आयोजित किया गया था। पहला 1975 में भारत के नागपुर में और ग्यारहवां 2018 में मॉरिशस के पोर्ट लुई में आयोजित किया गया था। और अब बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित किया जाएगा फिजी में। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। इसके बाद देखते हैं भारत और किस देश के बीच सिम्बेक्स 2022 युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया। तो देखिए नाम से अगर हम यहां पर चले ना तो एस और आई ले लेंगे हम। एस से हो गया सिंगापुर और आई से हो गया इंडिया। वैसे तो एस से दूसरे भी नाम आ रहे हैं जैसे सूरीनाम, सेशल्स, तो आप डायरेक्ट देश का नाम याद रख लो तो हो जाएगा। यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक मैंने कोशिश की बनाने की, पर कंफ्यूजन तो हो सकता है, तो ठीक है, सिंगापुर आप डायरेक्ट याद रख लीजिए, है ना। तो इंडिया और सिंगापुर के मध्य में सिम्बेक्स युद्धाभ्यास का आयोजन किया जाता है। 2022 में आयोजित किया गया था हाल ही में सिम्बेक्स युद्धाभ्यास। क्लियर? कहां पर आयोजित किया गया था अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो ये आयोजित किया गया था भारत के आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम। किन दो देशों के मध्य? भारत और सिंगापुर के मध्य में। इस साल 2022 में ये इसका 29वां संस्करण था, 29वां संस्करण था। पहली बार इसकी जो शुरुआत है वो 1994 में की गई थी और 1994 से हर साल इसका आयोजन किया जा रहा है। ठीक है, दोनों देशों की सेना के मध्य में, देखिए युद्धाभ्यास का उद्देश्य ही होता है, दोनों देशों की सेनाओं के मध्य में साझेदारी स्थापित करना और कुछ टेक्नोलॉजी ऐसी है जो कि युद्ध में काम आ सकती है उसका आदान प्रदान करना, एक दूसरे की सैन्य क्षमता क्यों विकसित है इसके बारे में बताना, तो कहीं ना कहीं यही उद्देश्य होता है। तो इसका भी मुख्य उद्देश्य दोनों सेनाओं के बीच में अच्छे संबंध स्थापित करना। क्लियर? तो सिम्बेक्स 2022 युद्धाभ्यास भारत और सिंगापुर के मध्य में आयोजित किया गया था। क्लियर? दो और युद्धाभ्यास मैं आपको बता देता हूं जो कि पूछे जा सकते हैं। तो मित्र शक्ति, अगर हम इसकी बात करें तो भारत और श्रीलंका के मध्य में आयोजित किया जाता है मित्र शक्ति नाम का। और एक और है सिटमैक्स, इसका आयोजन भारत और थाईलैंड के मध्य में किया जाता है। क्लियर? तो यहां पर क्वेश्चन सिम्बेक्स पे था तो भारत और सिंगापुर यहां पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किसने आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में 25वां विश्व खिताब जीता है? अब आपको बिलियर्ड्स में देखिए एक ही व्यक्ति का नाम भारत में बार-बार याद आएगा, तो सीधी सी बात है वही इसका आंसर होगा, और वो कौन है? पंकज आडवाणी। आंसर डी हो जाएगा। आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का 25वां विश्व खिताब जो है फ्रेंड्स वो पंकज आडवाणी ने जीता है, इसको आप याद रखिए। फाइनल में उन्होंने सौरभ कोठारी को हराया, 4-0 से हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया। इस विश्व चैंपियनशिप का आयोजन मलेशिया में किया गया था। पर्टिकुलर प्लेस याद रखना हो तो रख सकते कुआलालंपुरम, लेकिन अगर नहीं भी रखना चाहते तो आप देश का नाम याद रखिए क्योंकि देश के नाम से ही क्वेश्चन आते। तो 25वां विश्व खिताब किसका? आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप कहां आयोजित की गई थी? मलेशिया में। फाइनल पंकज आडवाणी और सौरभ कोठारी के मध्य में हुआ था और सौरभ कोठारी को 4-0 से हराकर पंकज आडवाणी ने यह खिताब जीता था। क्लियर? इसके बाद आइए।
देश का तैंतीसवां हाथी रिजर्व कौन सा है जिसको हाल ही में केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है? तो क्या पूछा है पता है? देश का तैंतीसवां हाथी रिजर्व, तो यह है फ्रेंड्स तराई हाथी रिजर्व। आंसर हो जाएगा आंसर सी। देश का तैंतीसवां हाथी रिजर्व तराई हाथी रिजर्व है जो कि भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। हाथियों के संरक्षण के लिए स्थापित किया गया है। उत्तर प्रदेश का दूसरा हाथी रिजर्व है और भारत का तैंतीसवां हाथी रिजर्व। अभी क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि तराई हाथी रिजर्व किन दो देशों की सीमाओं पर पड़ेगा, तो ये भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। तराई हाथी रिजर्व भारत का तैंतीसवां और उत्तर प्रदेश का दूसरा हाथी रिजर्व है हाथियों के संरक्षण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, मैं पानी पी लेता हूं तब तक, जल्दी पढ़िए क्या है। चर्चा में रहा, चर्चा में रहा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो देखिए दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये फ्रेंड्स मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। मध्य प्रदेश के तीन जिलों में नॉर्मली फैला हुआ है, वैसे जिले हमको याद नहीं रखना है फिर भी ठीक है देख लेते हैं। नरसिंहपुर, दमोह और सागर, ये तीन मध्य प्रदेश के जिले हैं जो मध्य और मध्य पूर्व में आते हैं। यहां पर दुर्गावती टाइगर रिजर्व तेईस सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ठीक है, टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश का, पहले टाइगर रिजर्व नहीं था, पहले एक आरक्षित क्षेत्र था, लेकिन अब इसको टाइगर रिजर्व घोषित किया कर दिया गया है। मध्य प्रदेश भारत का एक ऐसा राज्य फ्रेंड्स जहां पर सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व क्षेत्र है। मध्य प्रदेश में छह नेशनल पार्क और एक अभ्यारण्य, छह नेशनल पार्क और एक अभ्यारण्य वहां का रातापानी अभ्यारण्य, ये सात ऐसे प्लेस थे जहां पर पहले से ही टाइगर रिजर्व लागू था, टाइगर रिजर्व क्षेत्र थे। अब वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भी आ गया है, तो किस राज्य में है? याद रखिएगा मध्य प्रदेश राज्य में है। क्लियर? इसके बाद देखते हैं किस देश में संयुक्त राष्ट्र का सत्ताईसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? किसका है पता है? संयुक्त राष्ट्र का, याद रखिएगा। तो संयुक्त राष्ट्र का सत्ताईसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जिसको कोप 27 के नाम से जाना जाता है, कहां आयोजित किया गया? मिस्र में आयोजित किया जाएगा। कब यह आयोजित किया जा चुका है, है ना?
याद रखिएगा अक्टूबर का करंट अफेयर्स है, तब आयोजित किया जाना था, अब किया जा चुका है। कब? 6 से 18 नवंबर, लास्ट मंथ 6 से 18 नवंबर को मिस्र में ये आयोजित किया जा चुका है और ये इसका सत्ताईसवां संस्करण है, इसको याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र का जलवायु शिखर सम्मेलन में सरकारें वैश्विक स्तर पर जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए कार्य करती है या रोकने के लिए क्या-क्या उपाय किए जाने चाहिए इस पर चर्चा करती है और बाद में उनका इंप्लीमेंटेशन करती है। काफी फेमस एक सम्मेलन है फ्रेंड्स, क्योंकि यूएनओ का है इसलिए पूछा जा सकता है। तो हाल ही में नवंबर 2022 में इसका आयोजन मिस्र में किया गया है, याद रखिए। ठीक है, इन्हें कोप कहा जाता है शॉर्ट में, या फिर कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज भी कहा जाता है। इस सम्मेलन में वो देश पार्टिसिपेट करते हैं जिन्होंने 1992 में हुए जलवायु समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। वो देश कोप की जो बैठक होती है, सम्मेलन होता है, उसमें भी पार्टिसिपेट करते हैं और जलवायु परिवर्तन के लिए क्या-क्या किया जा सकता है सिनेरियो बनाते हैं, है ना, रोड मैप तैयार करते हैं और बाद में उसको अपने अपने देश में लागू करवाने का काम करते हैं। तो दो हज़ार, अ, नवंबर 2022 में कोप 27 कहाँ आयोजित किया गया फ्रेंड्स? मिस्र में। क्लियर? आगे आते हैं। भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है फ्रेंड्स ये। तो भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं डी वाई चंद्रचूड़। 50वें मुख्य न्यायाधीश है। आंसर हो जाएगा आंसर ए। कौन है? D Y Chandrachud. Clear? हाल ही में पूरा नाम देखिए धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, पर आप डी वाई चंद्रचूड़ ही याद रखिए क्योंकि एग्जाम में पूरा नाम नॉर्मली शायद ही मेंशन करे आपको, तो शॉर्ट फॉर्म या फिर चंद्रचूड़ भी याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। ये भारत के 50वें सीजेआई है फ्रेंड्स, 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। इसके पहले 49वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे यू यू ललित, जिन्हें उदय उमेश ललित के नाम से जाना जाता था। मात्र 75 दिन, 75 डेज ही अपने पद पर रहे और इनके हटने के बाद हाल ही में अक्टूबर में 50वें मुख्य न्यायाधीश बना दिए गए कौन? वी वाई चंद्रचूड़। याद रखिएगा, जो भी सुप्रीम कोर्ट का सबसे सीनियर जज होता है उसे ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाता है। अब हाल ही में 2022 में 50वें कौन बने? डी वाई चंद्रचूड़, और ये अपने पद पर रहने वाले हैं 10 नवंबर 2025 तक। भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ हैं। उन 50वें भी याद रखिएगा यू यू ललित थे। क्लियर? इसके बाद देख।
अक्टूबर 2022 को मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया, वे थे। तो मुलायम सिंह यादव काफी नाम सुना होगा आप सभी ने, और जो यूपी, वैसे तो पूरे देश में सबने ही सुना है, पर यूपी से जो बिलोंग करते हैं उन्होंने तो डेफिनेटली सुना होगा। तो ये कौन थे? राजनेता थे, है ना। मतलब राजनेता मतलब एक पॉलिटिशियन थे, काफी फेमस थे। इनका हाल ही में फ्रेंड्स निधन हो गया है अक्टूबर 2022 में, ठीक है। 2 अक्टूबर को उनकी तबीयत बिगड़ जाने के कारण उनका निधन हो गया। किसके? समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे, समाजवादी पार्टी का गठन किया था इन्होंने। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। सबसे पहली बार 1989 में जनता दल से ये पहली बार मुख्यमंत्री बने थे उत्तर प्रदेश के, और उसके बाद काफी बार मुख्यमंत्री रहे और फाइनली इन्होंने समाजवादी पार्टी की भी स्थापना करी, जिसके वर्तमान में अध्यक्ष इनके बेटे अखिलेश कुमार हैं, है ना, अखिलेश सॉरी अखिलेश सिंह यादव हैं, है ना। तो मुलायम सिंह यादव अखिलेश सिंह यादव के पिता थे, एक राजनेता थे जिनका अक्टूबर 2022 में क्या हो गया है, निधन। इसके बाद आते हैं, प्रतिवर्ष भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रतिवर्ष भारतीय वायुसेना दिवस की अगर हम बात करते हैं तो ये मनाया जाता है फ्रेंड्स 8 नवंबर को। आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। सीधी सी बात है, सॉरी 8 नवंबर नहीं है, इसको करेक्ट करिएगा, 8 अक्टूबर है, है ना, 8 अक्टूबर। वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता होगा? क्योंकि इस दिन वायुसेना की स्थापना हुई होगी, सीधी सी बात है। तो भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी और इसी की याद में हर साल भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय वायुसेना का मुख्यालय वर्तमान में देखिए नई दिल्ली में है और राकेश कुमार सिंह भदौरिया वर्तमान में इसके प्रमुख है भारतीय वायुसेना के। तो भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। किस देश ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए कुआफू वन उपग्रह लॉन्च किया है? उपग्रह का नाम याद रखिएगा कुआफू वन। तो देखिए नाम से आपको या तो जापानी फीलिंग आ रही होगी या चीनी फीलिंग आ रही होगी। तो सीधी सी बात है, या तो जापान या चीन। तो यहां से क्या इजी होता है, तुक्का लगाना भी कभी-कभी इजी हो जाता है, पर हम तो डायरेक्ट याद रखेंगे। बस मैं आपको बता रहा था कि या तो जापान या चीन, तो उसमें से देश कौन सा है, तो ये है फ्रेंड्स चीन, याद रखिएगा, ठीक है। चीन ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए फ्रेंड्स कुआफू वन उपग्रह लॉन्च किया है। चीन की पौराणिक मान्यताओं में देखिए चीन सूर्य का पीछा करने वाला एक विशालकाय उपग्रह के नाम पर इसका नाम कुआफू वन रखा गया है। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उपग्रह चार साल के लिए सेवा में रहने के लिए बनाया गया है और मिशन प्रतिदिन लगभग 500 गीगाबाइट डेटा वापस भेजेगा सैटेलाइट के थ्रू या डेटा भेजेगा किसको, चीन की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसे। इसका नाम है कुआफू वन। ठीक है, सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए इसको बनाया गया है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 में पदक तालिका में कौन शीर्ष पर रहा है? तो 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 इसमें फ्रेंड्स पदक तालिका में शीर्ष पे रहा है सर्विसेज। ठीक है, सर्विसेज। 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 में सर्विसेज पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा है। जो राष्ट्रीय खेल आयोजित किया गया था गुजरात में आयोजित किया गया था और इस साल ये इसका 36वां संस्करण था, इसको भी यहां पर याद रखिए। ठीक है, 2023 में 37वें संस्करण का आयोजन अगले साल गोवा में किया जाएगा। 36वां 2022 में गुजरात में और सत्ताईसवां, सॉरी छत्तीसवां 2022 में गुजरात में और सैंतीसवां गोवा में आयोजित किया जाएगा 2023 में। क्लियर? सर्विसेज ने लगातार चौथी बार सबसे ज्यादा पदक इस प्रतियोगिता में जीते हैं। इसने देखिए टोटल वन सिक्सटी वन पदक, मतलब पहले स्थान पर आए। जरूरी नहीं कि सबसे ज्यादा पदक जीते हो, लेकिन क्या होता है जिसने सबसे ज्यादा गोल्ड जीते होते हैं उसको पदक तालिका में सबसे ऊपर रखा जाता है, भले भले ही उसके पदक संख्या कम हो, लेकिन गोल्ड के आधार पर काउंट किया जाता है कि किसने सबसे ज्यादा जीते। तो देखिए इस प्रतियोगिता में सर्विसेज ने केवल गोल्ड 61 सबसे ज्यादा गोल्ड 61 जीते, हालांकि इसके पदक 128 ही हुए। इससे ज्यादा पदक महाराष्ट्र जीत के लाया 140, लेकिन फिर भी महाराष्ट्र सूची में पहले नंबर पे नहीं है, क्योंकि महाराष्ट्र ने गोल्ड केवल 39 ही जीते, जबकि सर्विसेज ने 61 गोल्ड जीते। तो पदक तालिका में चौथी बार पहले नंबर पर कौन आया है? सर्विसेज आया। ठीक है, इसने प्रतियोगिता में 61 स्वर्ण पदक जीते, 35 रजत और 32 कांस्य पदक अपने नाम किए। महाराष्ट्र पदक तालिका में दूसरे नंबर पर रहा है फ्रेंड्स। हालांकि सबसे ज्यादा पदक महाराष्ट्र ने जीते हैं, लेकिन उसके गोल्ड की संख्या कम थी और गोल्ड के आधार पर ही रैंकिंग दी जाती। तो महाराष्ट्र पदक तालिका में दूसरे नंबर पर था, हालांकि सबसे ज्यादा पदक महाराष्ट्र के पास ही थे 140। क्लियर हो जाता है। तो 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 जो कि गुजरात में आयोजित किया गया था फ्रेंड्स, सबसे ज्यादा पदक पदक तालिका में पहले नंबर पर सर्विसेज रहा है, शीर्ष पर रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा पदक महाराष्ट्र राज्य ने जीते हैं, इसको भी याद रखिए। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पर।
2022 को किस राज्य ने भारत के पहले कडुवूर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया गया है या अधिसूचित किया है? देखिए, यह एक अभ्यारण्य का नाम है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ये एक अभ्यारण्य का नाम है। नाम क्या है? कडुवूर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य। और आपको नाम से थोड़ा दक्षिण भारत वाली फीलिंग आएगी, तो सीधी सी बात है, यह राज्य होता है तमिलनाडु। तमिलनाडु में कडुवूर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया गया है और ये जो अभ्यारण्य है तमिलनाडु के करूर और डिंडीगुल जिलों में फैला हुआ है 11,806 हेक्टेयर भूमि पर। वैसे स्लेंडर लोरिस जो है, जिसके नाम पर फ्रेंड्स इसका नाम पड़ा है अभ्यारण्य का, ये एक निशाचर स्तनधारी जीव है। ये एक जीव है जिसके नाम पर इस अभ्यारण्य का नाम रखा गया है। ठीक है, ये जीव अपना अधिकांश समय पेड़ों पर ही बिताता है, पेड़ों पर ही रहता है, पेड़ों पर अधिकांश समय बिताता है, है ना। निशाचर है मतलब रात के समय में निकलने वाला एक स्तनधारी जीव है। काफी कम इनकी संख्या बची है, बहुत लिमिटेड बचे हैं, तो इनको संरक्षित करने के लिए ही इस अभ्यारण्य को बनाया गया है। क्योंकि देखिए, International Union for Conservation of Nature IUCN ने, जो कि रेड डाटा बुक जारी करता है, ये भी क्वेश्चन काफी आता है, आ, सॉरी IUCN question आता है, रेड डाटा बुक कौन जारी करता है? तो रेड डाटा बुक जारी करती है IUCN। Red data book में जो लुप्त होने वाली प्रजातियां हैं उनका विवरण देखने को मिलता है। ठीक है, तो रेड डाटा बुक में लुप्त प्राय प्रजाति की श्रेणी में रखा गया है किसको? किसको? स्लेंडर लॉरिस नाम के इस जीव को। इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट। क्लियर? इसी के नाम पर कडुवूर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थापित किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, किसे गेल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी नियुक्त किया गया है? तो गेल इंडिया लिमिटेड, आपने इस कंपनी का नाम सुना होगा फ्रेंड्स, गेल इंडिया लिमिटेड, तो संदीप कुमार गुप्ता गेल इंडिया लिमिटेड के नए चेयरमैन और एमडी बनाए गए हैं। क्लियर? इन्होंने इसके पहले मनोज जैन इस पद पर थे, अब मनोज जैन के हटने के बाद संदीप कुमार बने हैं और ये फरवरी 2026 तक अपने पद पर रहने वाले। गेल भारत की सबसे बड़ी गैस ट्रांसमिशन और गैस मार्केटिंग कंपनी है। प्राकृतिक गैस पाइपलाइन नेटवर्क इसका 21 राज्यों में फैला हुआ है ना। गेल इंडिया आपने नाम सुना होगा, इंडियन गवर्नमेंट का उपक्रम है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में और इसकी स्थापना 1984 में की गई थी। वर्तमान में गेल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी संदीप कुमार गुप्ता अक्टूबर 2022 में बनाए गए हैं।
इसके बाद अगला क्वेश्चन पढ़िए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। चलिए, डोपिंग से संबंधित है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन पूछा गया है, किस भारतीय एथलीट पर डोपिंग उल्लंघन के आरोप में तीन साल का बैन लगाया गया है? तो डोपिंग केस मतलब मादक पदार्थ लेना या फिर ऐसे पदार्थ लेना जो कि खेलों में प्रतिबंधित है, है ना, तो उनको डोपिंग उल्लंघन माना जाता है अगर ऐसे पदार्थ लेकर कोई भी गेम्स में पार्टिसिपेट करता है। तो इसके आधार पर जिसको तीन साल के लिए प्रतिबंधित किया गया है फ्रेंड्स इंटरनेशनल संस्था के द्वारा, वो है कमलप्रीत कौर। आंसर हो जाएगा आंसर डी। अक्टूबर 2022 में इन्हें तीन साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है। कौन है ये? डिस्कस थ्रोअर है फ्रेंड्स, कमलप्रीत कौर। ठीक है, कमलप्रीत कौर को तीन साल के लिए अब, क्योंकि ये डोपिंग के उल्लंघन की दोषी पाई गई है, इन्होंने मादक पदार्थ लेकर किसी के जो डिस्कस थ्रोअर इनका गेम है उसमें पार्टिसिपेट किया, अब इन पर तीन साल का प्रतिबंध लगाया गया है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि सात, सॉरी, सात मार्च 2022 के बाद उन्होंने जिस जिस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया है उन सभी में इन्होंने अगर कोई पदक जीता है या कुछ भी, तो इनको जो परिणाम आए थे वो वैध नहीं माने जाएंगे, क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं ऐसे पदार्थ लिए हैं जो कि गेम्स में प्रतिबंधित है। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय की बात करें जिन्होंने इनको बैन किया है, तो मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में है और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष है फ्रेंड वो क्रेग रीडी है। याद रखिएगा, क्रेग रीडी वर्तमान में इसके अध्यक्ष है। और इसकी जो स्थापना है आपको शायद स्क्रीन पर दिख नहीं पाएगा, तो 10 नवंबर 1999 में की गई थी। इसकी स्थापना विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी की स्थापना 10 नवंबर 1999 में की गई थी। इस संस्था ने आगे आने वाले तीन वर्षों के लिए डिस्कस थ्रोअर कमलप्रीत कौर को प्रतिबंधित कर दिया है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आते हैं, हाल ही में किसने दूसरा शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? तो दूसरा शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार की अगर हम बात करें तो ये वजाहत हुसैन ने जीता है। एक प्रोफेसर है फ्रेंड्स, प्रोफेसर कहाँ के? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के ये एक प्रोफेसर है जिन्हें हाल ही में शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट। प्रोफेसर वजाहत हुसैन को यह पुरस्कार उनके करियर के शिखर पर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय और भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए दिया गया है। ठीक है, शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार विश्व स्तर पर शिक्षा, विज्ञान और चिकित्सा क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। ऐसे व्यक्ति जो इन क्षेत्रों में कार्य करते हैं और मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने का प्रयास करते हैं, मानव के विकास के लिए कार्य करते हैं, विकास में योगदान देते हैं, तो ऐसे लोगों को शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है। हाल ही में भारत के अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के प्रोफेसर वजाहत हुसैन को अक्टूबर 2022 में यह पुरस्कार दिया गया है। कौन है? वजाहत हुसैन। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए, काफी सुर्खियों में रहा था ये इंडेक्स, काफी पॉलिटिक्स भी हुई थी इस पर, इसलिए मैंने आपको शुरुआत में ही बोला था इंडेक्स से अगर कोई भी क्वेश्चन आ रहा है तो वो आपको याद रखना चाहिए। देखते हैं, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 में भारत को 121 देशों में से कौन सा स्थान दिया गया है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022, इसमें देखिए 2022 को 121 देशों की सूची बनाई गई थी इस इंडेक्स में और भारत को 107वां स्थान दिया गया है। तो इससे समझ में आता है कि हंगर इंडेक्स में या भूखमरी में भारत का विश्व में कैसा हाल है। आप यहां पर देखिए 107वां स्थान भारत को दिया गया है वैश्विक भुखमरी सूचकांक में। क्लियर? तो ये भी याद रखिएगा और कितने देशों को इंक्लूड किया गया था इस इंडेक्स में वो भी याद रखिएगा। तो इस इंडेक्स में 121 देशों को सम्मिलित किया गया था और भारत को 107वां स्थान दिया गया है। इसके पहले 2021 में जब ये इंडेक्स आया था फ्रेंड्स, तब 116 देशों को इंक्लूड किया गया था और भारत को पिछले इंडेक्स में 101वां स्थान दिया गया था। मतलब कहीं ना कहीं भारत की स्थिति भुखमरी के मामले में और दयनीय हो गई है, क्योंकि गिरती जा रही है ना। पहले हम 101वें नंबर पर थे, अब हम 107वें नंबर पर आ गए। क्लियर? ये सूचकांक चार संकेतकों के आधार पर तैयार किया जाता है, जैसे अल्प पोषण, किसी को प्रॉपर प्रोटीन वाला खाना दिया जा पा रहा है कि नहीं, तो अल्प पोषण तो नहीं है। चाइल्ड वेस्टिंग के आधार पर, चाइल्ड स्टंटिंग के आधार पर या बाल मृत्यु दर के आधार पर इसको तैयार किया जाता है। चार आधार रखे जाते हैं और फिर तैयार किया जाता है। जीएचआई मतलब ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 रिपोर्ट के अनुसार अगर विश्व में सबसे हाईएस्ट शीर्ष पर सबसे ऊपर देश देखे जहां पर भूखमरी सबसे कम है, तो पांच देश ऐसे आते हैं जैसे बेलारूस, बोस्निया, हर्जेगोविना, चिली, चीन तथा क्रोएशिया। ये पांच देश हैं जो कि इस इंडेक्स में सबसे ऊपर है और भारत इस इंडेक्स में 107वें स्थान पर है। पिछले साल हम 101वें स्थान पर थे, याद रहेगा। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में हम 107वें स्थान पर है वर्तमान। क्लियर? इसके बाद आते हैं अक्टूबर 2022 में अब्दुल लतीफ राशिद किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो अब्दुल लतीफ राशिद 2022 में अक्टूबर में इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। यहां पर यह याद रखिएगा कि ये राष्ट्रपति बने हैं कहां के? इराक के। क्लियर हो जाता है, अब्दुल लतीफ राशिद। ठीक है, इसके पहले बरहम सालेह इराक के राष्ट्रपति थे। अब इनके हटने के बाद अब्दुल लतीफ राशिद को इराक का नया राष्ट्रपति बनाया गया है। अब अगर राष्ट्रपति याद रख रहे हैं तो हमें प्रधानमंत्री भी याद रखने पड़ेंगे। इराक के वर्तमान में प्रधानमंत्री मोहम्मद शिया अल सुडानी है। मोहम्मद शिया अल सुडानी इराक के प्रधानमंत्री हैं और अब्दुल लतीफ राशिद जो हैं वो इराक के राष्ट्रपति बनाए गए हैं। इराक की राजधानी बगदाद है और यहां पर जो मुद्रा चलती है उसे दिनार कहा जाता है। एक खाड़ी देश है इराक। क्लियर? इसके बाद देखिए, अक्टूबर 2022 में किस देश ने महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब जीता है? किसका खिताब फ्रेंड्स? महिला क्रिकेट दो, सॉरी, महिला क्रिकेट एशिया कप 2022। तो महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का जो खिताब है हाल ही में इंडिया ने अपने नाम किया है। किसने जीता है? इंडिया ने। भारत ने हाल ही में महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब जीता और इसने फाइनल में श्रीलंका को हराया है, इसे भी याद रखिएगा। श्रीलंका को 8 विकेट से हराकर यह खिताब इंडिया ने अपने नाम किया। भारत सातवीं बार इस खिताब को जीत रही है। 2022 को मिला लें तो सातवीं बार इस खिताब को इंडिया ने जीता है। ठीक है, इस एशिया कप का जो आयोजन है बांग्लादेश में किया गया था और 2022 में इसका ये आठवां सीजन था फ्रेंड्स। आठवां सीजन 2022 में बांग्लादेश में आयोजित किया गया था महिला क्रिकेट एशिया कप का। इंडिया ने फाइनल में श्रीलंका को 8 विकेट से हराया और इस कप को अपने नाम किया है, महिला क्रिकेट एशिया कप 2022। क्लियर? इसके बाद आते केंद्र सरकार ने किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो याद रखिएगा संस्था कौन सी है? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के वर्तमान में नए अध्यक्ष बनती है संगीता वर्मा। कौन बनती है? संगीता वर्मा। केंद्र सरकार ने संगीता वर्मा को अक्टूबर 2022 में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया। याद रखिएगा ये कार्यवाहक अध्यक्ष है, कभी भी हट सकते हैं। इसके पहले अशोक कुमार गुप्ता इस पद पर थे, इनके हटने के बाद अब संगीता वर्मा भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष बनी है, लेकिन कार्यवाहक। अब हम बात करते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग एक्चुअल में काम क्या करती है। तो देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है भारत में प्रतिस्पर्धी माहौल बनाए रखना, प्रतिस्पर्धी, प्रतिस्पर्धा के लिए अनुकूल माहौल प्रदान करना, इसके लिए काम करने वाली संस्था है, जिसकी स्थापना प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत की गई थी, लेकिन की कब की गई थी? मार्च 2009 में।
जो अधिनियम है, जिस अधिनियम के तहत इस संस्था का गठन किया गया है, वो अधिनियम है प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002। लेकिन इस संस्था का गठन 2009 में किया गया था, इसको याद रखिए। मुख्यालय की अगर हम बात करें तो मुख्यालय नई दिल्ली में और वर्तमान में इसके अध्यक्ष धनेंद्र कुमार है। क्लियर? अध्यक्ष कौन है? धनेंद्र, सॉरी वर्तमान में नहीं, इसके पहले अध्यक्ष कौन है? धनेंद्र कुमार है। और वर्तमान की बात करते तो संगीता वर्मा। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, मुझसे मिस, मिसमैच हो गया है तो इसको आपको याद रखना चाहिए। सीसीआई के पहले अध्यक्ष, फिर रिपीट कर देता हूं एक बार ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, है ना। स्लिप ऑफ माइंड हो गया इसलिए थोड़ा सा हो सकता है आगे चलकर आपको कभी कंफ्यूजन हो जाए, इसलिए एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, ध्यान से सुनिए। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के पहले अध्यक्ष पूछे धनेंद्र कुमार, कब बने होंगे? जब इसकी स्थापना हुई होगी 2009 में। क्लियर? वर्तमान में अध्यक्ष कौन बनी अक्टूबर 2022 में? संगीता वर्मा। कार्यवाहक अध्यक्ष है, लेकिन अध्यक्ष तो है, तो अध्यक्ष संगीता वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस फ्रेंड्स, इसकी बात हो रही है तो ये हर साल मनाया जाता है 16 अक्टूबर को, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। 16 अक्टूबर को हर साल विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। 1945 में संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना दिवस की याद में, क्योंकि 16 अक्टूबर को 1945 में संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था है खाद्य एवं कृषि संगठन, इसकी स्थापना की गई थी। इसी की याद में या इसी की इसी दिन को याद रखने के लिए विश्व खाद्य दिवस के रूप में 16 अक्टूबर को मनाया जाता है हर साल। विश्व खाद्य दिवस वैश्विक स्तर पर भूख की समस्या का समाधान करने के लिए मनाया जाता है। किसी भी देश में आ, जो मतलब हंगर है, भूखमरी की समस्या तो नहीं है, अगर है तो उसका निराकरण कैसे किया जा सकता है, कैसे भूखमरी की समस्या को विश्व में खत्म किया जा सकता है, इस पर कार्य करने के लिए इस संस्था का गठन किया गया था 16 अक्टूबर 1945 को। क्लियर? तब से 16 अक्टूबर को हर साल विश्व खाद्य दिवस मनाया जा रहा है। 2022 में लीव नो वन बिहाइंड, मतलब किसी को भी पीछे ना छोड़े, काय में, भोजन में। ऐसा नहीं हो कि हम पेट भर के खा रहे हैं और कोई हमारे साथ वाला छूट जाए, रात में भूखा सो रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए 2022 में इस दिन की थीम, मतलब विश्व खाद्य दिवस की थीम रखी गई है leave no one behind. Clear? तो विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि युद्धाभ्यास भी पूछे जाते हैं, उसमें हमें डाउट होना ही नहीं चाहिए। तो 2022 में भारत और किस देश के बीच गरुड़ युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया है? गरुड़ सेवन युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया है। तो गरुड़ नाम का जो युद्धाभ्यास है फ्रेंड्स, वो भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है, इसको याद रखिएगा। इसके मध्य में भारत और फ्रांस के मध्य में 2022 में इसके सातवें संस्करण का आयोजन किया गया था। आयोजन कहां हुआ है? तो राजस्थान के जोधपुर में आयोजित हुआ है फ्रेंड्स। ओके, वायुसेना का अभ्यास है। वायुसेना मतलब भारत और फ्रांस की वायुसेना मिलती है और वो आपस में युद्धाभ्यास करती है, और वही टेक्नोलॉजी शेयर करना, एक दूसरे की रणनीतियां शेयर करना कि कैसे हम दुश्मनों पे विजय प्राप्त कर सकते हैं, यही कहीं ना कहीं युद्धाभ्यास का उद्देश्य होता है। तो गरुड़ सेवन भारत और फ्रांस के मध्य में इसी उद्देश्य से भारत के जोधपुर में अक्टूबर 2022 में आयोजित किया गया है। पहली बार इसकी जो शुरुआत है दोनों देशों के मध्य में वो 2003 में की गई थी, और 2003 के बाद समय-समय पर इसका आयोजन लगातार किया जा रहा है। तो भारत और फ्रांस के मध्य में गरुड़ युद्धाभ्यास का आयोजन किया जाता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अक्टूबर 2022 को किस राज्य में कटी बिहू मनाया गया? तो देखिए कटी बिहू, ठीक है, एक वर्ड आया है हमारे सामने कटी बिहू, लेकिन नॉर्मली देखिए एग्जाम में ना मिसलिनियस से जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो बिहू पर पूछा जाता है। तो कटी बिहू बोल ले या बिहू बोल ले, याद रखिएगा असम राज्य में मनाया जाने वाला त्योहार है। तो यहीं से आपको यह भी पता चल जाएगा कि अक्टूबर 2022 को कटी बिहू मतलब बिहू नाम का पर्व तो असम में मनाया जाता है फसल कटाई पर, स्पेशली फसल कटाई का ही पर्व, पर्व माना जाता है। तो कटी बिहू भी असम राज्य में ही मनाया जाने वाला पर्व है। आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। क्लियर? तो असम में कटी बिहू अक्टूबर 2022 में मनाया गया है, जो कि एक शुभ त्योहार पर मनाया जाता है या फसल कटाई के त्योहार पर मनाया जाता है। क्लियर? एक ऐसा त्योहार है जो कि फसल को काटते समय मनाया जाता है, उन्होंने नाम ही दे दिया उसको कटी बिहू। क्लियर? कटी बिहू को कांगाली बिहू भी कहा जाता है। असम के अलग-अलग क्षेत्रों में कुछ क्षेत्रीय नाम भी दिए जाते हैं, तो कांगाली बिहू के नाम से भी कटी बिहू को ही जाना जाता है। असम में किसानों के जीवन में महत्वपूर्ण चरण का प्रतीक। किसान जब जब अपनी फसलें काटेंगे, जब जब उनके घर में संपन्नता आएगी, कहीं ना कहीं यह त्योहार को उसकी याद में मनाया जाता है। यह फसल के मौसम की नई शुरुआत और चावल के पौधों के स्थानांतरण का प्रतीक है। फसल की उगाई कटाई इन पर मनाया जाता है। ठीक है, असम में कुल 3 बिहू मनाए जाते हैं जो कि कृषि से संबंधित है। तो आपको नीचे की लाइन तो दिखेगी नहीं, तो मैं आपको यहां लिख देता हूं बोहाग बिहू एक ये है, दूसरा अभी हमने जिसकी बात की है कटी बिहू, और तीसरी हमने बात की है भोगाली बिहू।
ये तीन बिहू अलग अलग समय पर मनाए जाते हैं और तीनों ही कृषि से संबंधित है। तो बोहाग बिहू, कटी बिहू और भोगाली बिहू। क्लियर? बिहू त्योहार से संबंधित है जो कि असम में किसानों के द्वारा फसल के अलग अलग परिस्थिति में मनाए जाते हैं, चाहे तो काटने के समय, चाहे तो बोने के समय। तो ये असम राज्य का एक लोकप्रिय त्योहार है जिसमें नृत्य भी किया जाता है, तो नृत्य त्योहार भी माना जाता है। कहां पर फेमस है? असम। क्लियर? इसके बाद देखते हैं 2022 को कौन कांग्रेस के नए अध्यक्ष चुने गए। तो फ्रेंड्स कांग्रेस की बात करें, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, तो इसकी स्थापना की गई थी 1885 में अंग्रेजों के शासनकाल, और इसके स्थापना करने का श्रेय दिया जाता है ए ओ ह्यूम को। ए ओ ह्यूम, इन्होंने कांग्रेस की स्थापना की थी 1885 में। अब 2022 में पिछले 17-18 साल से नॉर्मली सोनिया गांधी अध्यक्ष रही, कुछ समय तक बीच में राहुल गांधी भी अध्यक्ष बने, और राहुल गांधी से अब अध्यक्षता आ जाती है मल्लिकार्जुन खड़गे के हाथ में। तो 2022 को कांग्रेस के नए अध्यक्ष अक्टूबर में बनते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। याद रखिएगा, कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, जिन्हें हाल ही में कांग्रेस का नया अध्यक्ष बनाया गया है। आजादी के बाद से अभी तक 17 लोग कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रह चुके हैं, जिनमें से 5 गांधी परिवार से आते हैं। 1950 में आजादी के बाद पहले कांग्रेस अध्यक्ष थे पुरुषोत्तम दास टंडन, और उसके बाद तो अधिकतर समय कोई ना कोई आ, आ, जो गांधी परिवार का व्यक्ति है वही कांग्रेस का अध्यक्ष रहा है। अब राहुल गांधी से ट्रांसफर हुआ है अध्यक्ष पद और ये आ गया है मल्लिकार्जुन खड़गे के पास। तो अक्टूबर 2022 को कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद देखिए, किसे भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो अक्टूबर 2022 से पहले बीसीसीआई के अध्यक्ष थे सौरव गांगुली। अब ये जो पोस्ट है, अध्यक्ष पद है, ये रोजन बिन्नी के पास आ गया है। रोजन बिन्नी अब बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं, याद रखिएगा। ओके, पूर्व भारतीय खिलाड़ी रह चुके, 1983 के वर्ल्ड कप जो हम जीत कर लाए थे कपिल देव के समय में, उसका भी ये हिस्सा रह चुके हैं। कौन? रोजर बिन्नी। तो इन्हें ही अब बीसीसीआई का नया अध्यक्ष बनाया गया है। इसके पहले सौरव गांगुली थे, इन्होंने सौरव गांगुली का स्थान लिया है। बीसीसीआई की बात करें तो 1928 में बीसीसीआई की स्थापना की गई थी। भारत का क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है जो कि क्रिकेट खेलों को इंडिया में रेगुलेट करने वाली संस्था है। 1928 में स्थापना हुई थी और मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। इसके पहले अध्यक्ष आर ई ग्रांट ग्रोवन है, याद रखिएगा, आर ई ग्रांट गोवन।
आपको नीचे की लाइन नहीं दिख रही है, इसीलिए मैं आपको यहां लिख दे रहा हूं, तो इसको नोट कर लीजिएगा। आर ई ग्रांट गोवन ये पहले अध्यक्ष है बीसीसीआई के, याद रखिएगा, पहले अध्यक्ष है बीसीसीआई के। अब बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बने हैं रोजन बिन्नी या रोजर बिन्नी, सौरभ गांगुली के बाद। ठीक है, इसके पहले कौन थे? सौरभ गांगुली। आगे आते हैं, अक्टूबर 2022 को किसने बुकर पुरस्कार 2022 जीता है? तो बुकर पुरस्कार की यहां पर बात हो रही है फ्रेंड्स 2022 की, तो ये जीता है सेहान करुणा तिलका ने। शेहान करुणा तिलका, इन्होंने हाल ही में बुकर पुरस्कार 2022 जीता है, जो कि नॉर्मली पत्रकारिता के क्षेत्र में या फिर यूं कहा जाए साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार। पत्रकारिता नहीं बोलेंगे, सॉरी, साहित्य बोलो, पत्रकारिता में तो रेमन मैग्सेसे दिया जाता है, तो आप इसको साहित्य याद रखो, सही रहेगा। साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है कौन सा? बुकर पुरस्कार 2022। किसको दिया गया है? शेहान करुणा तिलका को 2022 में। ठीक है, इनके उपन्यास के लिए इन्हें दिया गया है जिसका नाम है the seven moons of Almeida. ये इनकी पुस्तक है, उपन्यास है, इसके लिए अब इनको ये पुरस्कार दिया गया है। और क्वेश्चन आता है कि शेहान करुणा तिलका किस देश से रिलेट करती है, बिलोंग करती है, तो ये श्रीलंका से बिलोंग करती है। श्रीलंका से बिलोंग करने वाली शेहान करुणा तिलका को बुकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, इससे पहले यह पुरस्कार दक्षिण अफ्रीका के उपन्यास को दिया गया था आखिरी बार, डेमन गलगुट, और इनका उपन्यास था द प्रॉमिस. डेमन गलगुट जो कि दक्षिण अफ्रीका के उपन्यासकार थे, इनके पहले बुकर पुरस्कार 2021 द प्रॉमिस के लिए डेमन गलगुट को दिया गया था। और जैसा कि हमने बात की है, बुकर पुरस्कार उपन्यास के क्षेत्र में विश्व का अग्रणी साहित्य पुरस्कार है। ठीक है, यह अंग्रेजी में लिखे गए और यूके या आयरलैंड में प्रकाशित सर्वाधिक, सर्वश्रेष्ठ उपन्यास को दिया जाने वाला पुरस्कार। शुरुआत सबसे पहले 1969 में हुई थी बुकर पुरस्कार की, और वर्तमान में इसकी अगर पुरस्कार राशि को देखें तो पचास हजार पाउंड है। ठीक है, बुकर पुरस्कार की जो शुरुआत है 1969 में की गई थी और इसकी पुरस्कार राशि पचास हजार पाउंड है, इसको भी याद रखिए। क्लियर। 2022 में बुकर पुरस्कार शेहान करुणा तिलका को दिया गया है। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पर, किसे हाल ही में वित्त मंत्रालय में लेखा महानियंत्रक नियुक्त किया गया है? लेखा महानियंत्रक के पद पर फ्रेंड्स वर्तमान में भारत में भारती दास को नियुक्त किया गया है। ठीक है, यह वर्तमान में भारत की सीजीए बनाई गई है भारती दास। केंद्र सरकार के लेखाओं को देखना, उसका रखरखाव करना, कितना एक्सपेंसेस हुआ है, कितनी इनकम हुई है, रेवेन्यू सोर्सेस क्या क्या है, कहाँ कहाँ से हुई है, इन सब का लेखा जोखा रखती है कौन? लेखा महानियंत्रक सीजीए। लेखा महानियंत्रक का पद जो भी व्यक्ति हो वो, है ना, सीजीए कहा जाता है इन्हें। वित्त मंत्रालय के अंडर में है, इसीलिए अपॉइंट भी कौन करेगा? वित्त मंत्रालय अपॉइंट करेगा। तो भारती दास को वित्त मंत्रालय में लेखा महानियंत्रक नियुक्त किया गया है, या फिर यूं भी कह सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। वित्त मंत्रालय के ये सत्तीसवें ले-, अ, सत्ताईसवें लेखा महानियंत्रक है, याद रखिएगा। भारती दास के पहले सोनाली सिंह इसके पद पर थी और सोनाली सिंह के बाद अब अक्टूबर 2022 में यह पद भारती दास के पास आया है। भारतीय संविधान में आर्टिकल 150 में इस पद का उल्लेख देखने को मिलता है, सीजीए के पद का उल्लेख देखने को मिलता है। 2022 में वर्तमान में लेखा महानि-, आ, लेखा महानियंत्रक भारत में 27वीं लेखा महानियंत्रक भारती दास को बनाया गया है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हाल ही में किस देश ने निहोंशु के लिए भौगोलिक संकेत टैग की मांग करते हुए आवेदन किया? तो फिर वही आपको जो निहोंशु दिखेगा वो स्पेशली जापानी वर्ड है, चीनी तो नहीं है, ऐसे नाम जापानी होते हैं नॉर्मली। तो निहोंशु जो एक मादक पेय पदार्थ है, पीने का एक पदार्थ है, इसको शराब से आप कंपेयर कर सकते हैं, वैसा ही है मादक पेय पदार्थ। इसके लिए जीआई टैग भौगोलिक संकेतक की मांग की है फ्रेंड्स जापान, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट। हाल ही में जापान देश ने निहोंशु जो कि एक मादक पेय पदार्थ है, इसके लिए भौगोलिक संकेत की डिमांड की। ठीक है, चावल से बनने वाला एक पेय पदार्थ है जापान में और ये काफी प्रचलित है, इसको याद रखिए। जापान ने डिमांड करी है कि भैया निहोंशु जो वो चावल का से बनाने वाला, अ, बनाकर वो जो मादक पदार्थ बनाते ना, चावल से बनाते उसको निहोंशु कहा जाता है, और जापान ने बोला इस पर हमको जीआई टैग चाहिए, तो उसने अप्लाई किया। भारत में अगर जीआई टैग की बात करें तो सबसे पहली बार भारत में जीआई टैग दिया गया था दार्जिलिंग की चाय को 2004 में। उसके बाद तो काफी प्रोडक्ट को दिया जा चुका है अलग-अलग, पर सबसे पहली बार 2004 में दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था ग्लोबल इंडिकेशन, या फिर यूं कहा जाए भौगोलिक संकेतक। निहोंशु के लिए जो मादक पेय पदार्थ है चावल से बनने वाला, इस पर अपना दावा किया है जापान। इसके बाद देखते हैं अक्टूबर 2022 को किसने वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022 जारी किया है? तो वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक, हालांकि फ्रेंड्स यहां से क्वेश्चन आने की संभावना कम है, लेकिन सूचकांक है तो इसको याद रखना चाहिए। ये जारी किया है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम।
ठीक है, अक्टूबर 2022 में वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक यूएनडीपी, मतलब जिसे कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, हालांकि एक संस्था की भी इसने सहयोग लिया है जिसका नाम है Oxford poverty and human development initiative. ये एक संस्था है, इनके सहयोग से, दोनों के आपसी सहयोग से इस सूचकांक को 2022 में जारी किया गया है। इस सूचकांक में विश्व में गरीबी की स्थिति की गणना की जाती है, कहां पर कितनी गरीबी है, कितने लोग ज्यादा गरीब है, कितने लोग कम गरीब है, क्षेत्र वाइज भी डिवाइड किया जाता है। तो इसके आधार पर विश्व में सबसे ज्यादा गरीब लोग अफ्रीका में देखने को मिलते हैं, अफ्रीका के सहारा के निकट सबसे ज्यादा गरीब लोग देखने को मिलते हैं। और उसके बाद दक्षिण एशिया, मतलब जिसमें भारत भी आ जाता है, यहां पर सबसे ज्यादा गरीबी है, इस सूचकांक का कहना है। देश पर जाए तो भारत के बारे में इन्होंने बताया कि दुनिया में सबसे ज्यादा 22 करोड़ लोग भारत में, भैया जनसंख्या भी तो 140 करोड़ है, है ना, ठीक है, चीन डेवलप है थोड़ा, बाकी तो जनसंख्या में दूसरे नंबर पर हम ही है, तो गरीबी भी ज्यादा है, उसमें कोई डाउट नहीं है। दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब भारत देश में, अगर देश की बात करते हैं, और उसके बाद नाइजीरिया का नंबर आता है, जहां पर लगभग 9.5 करोड़ लोग गरीब है। पहले नंबर पर सब सर्वाधिक 22 करोड़ से ज्यादा, मतलब 22.8 है, तो लगभग 23 करोड़ ही हम यहां पर मान लेते हैं, 23 करोड़ लोग भारत में गरीब है। और दूसरे नंबर पर नाइजीरिया का नाम आता है। क्लियर हो जाता है। ये जो रिपोर्ट है यूएनडीपी की, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ये पहली बार 2010 में जारी किया गया था, इसको भी याद रखिए। क्लियर। इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा, हाल ही में किसने पुरुष Ballon d'Or golden ball award 2022 का खिताब जीता है? तो खिताब का नाम याद रखिएगा, पुरुष बैलन डी ऑल अवार्ड, ठीक है, गोल्डन बॉल अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जीता है करीम बेंजेमा ने। आंसर हो जाएगा आंसर ए। फीफा के द्वारा दिया जाता है यह पुरस्कार। फीफा जो कि विश्व में फुटबॉल खेलों को रेगुलेट करने वाली सबसे बड़ी संस्था है फीफा, इसके द्वारा पुरुष बैलन डी ओल पुरुषों को दिया गया है। वैसे जो पुरस्कार है उसका नाम है बैलन डी ओर, गोल्डन ग्लोब या गोल्डन बॉल अवार्ड बोल सकते हैं आप इसको, करीम बेंजेमा को दिया गया है। कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो करीम बेंजेमा की अगर हम बात करते हैं तो ये फ्रांस के खिलाड़ी है फ्रेंड्स, फ्रांस के फुटबॉल खिलाड़ी है जिनको 2022 में यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब क्वेश्चन आता है सर, पुरुषों का बैलन डी और तो फीफा ने करीम बेंजेमा को दे दिया, महिलाओं का 2022 में किसको दिया? तो महिला वर्ग में यह जो खिताब है बार्सिलोना की कप्तान एलेक्सिया पुटेलस को दिया गया है। एलेक्सिया पुटेलस जो कि बार्सिलोना के लिए खेलती है, बार्सिलोना की कप्तान है, इनको दिया गया है महिला वर्ग में। क्लियर।
ये जो समारोह आयोजित किया गया 2022 में, ये फ्रांस के पेरिस में आयोजित किया गया था। वहीं पर ये पुरस्कार अनाउंस किए गए हैं और दिए गए हैं। इस समारोह का ये छाछठवां संस्करण था। सबसे ज्यादा ये जो पुरस्कार है लियोनल मेसी को दिया गया है, सबसे ज्यादा सात बार। लियोनल मेसी की अगर हम बात करें तो अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी, सबसे ज्यादा बैलन डी और पुरस्कार पुरुषों की श्रेणी में किसको दिया गया है? लियोनल मेसी को। और उसके बाद दूसरे नंबर पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो आते हैं जो कि पुर्तगाल के खिलाड़ी है और पांच बार इनको यह पुरस्कार दिया गया है। याद रखिएगा, बैलन डी ऑल पुरस्कार 1956 से फ्रांसीसी पत्रिका, एक पत्रिका है फ्रांस की, फ्रांस फुटबॉल, फुटबॉल के द्वारा 1956 से दिया जा रहा है, इसको याद रखिएगा। फ्रांस फुटबॉल जो कि फ्रांस की एक पत्रिका है, आप बोल सकते हैं, इसके द्वारा 1956 में शुरू किया गया था, उसके बाद हर साल दिया जा रहा है। तो अभी तक सबसे ज्यादा सात बार लियोनल मेसी को दिया गया है, अर्जेंटीना के खिलाड़ी है। उसके बाद क्रिस्टियानो रोनाल्डो को दिया गया पांच बार, जो कि पुर्तगाल के खिलाड़ी है। और 2022 करंटली क्वेश्चन आएगा तो ये है करीम बेंजेमा, जो कि फ्रांस देश के ही फुटबॉल खिलाड़ी है और इनको ये पुरस्कार दिया गया है, है ना। हालांकि अब यहां पर यह समझिए, दिया फ्रांसीसी पत्रिका के द्वारा दिया जाता है, फ्रांसीसी पत्रिका है फ्रांस फुटबॉल, इसके द्वारा दिया जाता है, लेकिन इसको रेगुलेट तो फीफा ही करता है लास्टली, तो इसीलिए यहां पर हमने किसका नाम लिया था शुरुआत में, फीफा का, याद रखिएगा। क्लियर हो जाता है। I hope 50 question current affairs के आपको इजीली समझ में आ गए होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछे जाएंगे और एक एक फैक्ट जो मैंने आपको सभी क्वेश्चन के साथ रिलेट करके बताया, जितनी भी इंफॉर्मेशन बनाई बताई है मैंने आपको, I hope आपने सभी कलेक्ट कर ली होगी और उनको नोट डाउन कर लिया होगा, क्योंकि यहां से आपके ऑलमोस्ट 300 से 400 क्वेश्चन कवर हो जाएंगे फ्रेंड्स, अगर आपने रिलेवेंट डिटेल को ध्यान से सुना होगा। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, और नेक्स्ट मंथ हम इसका सेकेंड पार्ट तो लेकर आएंगे ही, उसमें भी बने रहिएगा और इस सीरीज को आप प्रॉपर फॉलो कीजिएगा। यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग करंट अफेयर्स को हम यहाँ पर हर बार पढ़ेंगे। 50 एमसीक्यू ऐसे, ऐसे रहेंगे फ्रेंड्स जो कि एग्जाम में आपको देखने को मिलने ही वाले हैं, यही सोच के पढ़िएगा और आप देखेंगे डेफिनेटली आपको एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, हमारे साथ बने रहे। जय हिंद, जय भारत।